प्रिय विद्यार्थियों, आप लोगों का हमारे चैनल पर स्वागत है। आज के हम इस वीडियो में देखेंगे जैव प्रक्रम से जो क्वेश्चन मोस्ट इम्पॉर्टेंट पूछा जाता है उसके बारे में। हम विज्ञान की हर चैप्टर से मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करेंगे, तो आप लोग फटाफट रिवीजन में अपना लग जाइए। और क्योंकि बोर्ड एग्ज़ाम का डेट निकल चुका है, 24 मार्च से परीक्षा आप लोगों का चालू होगा टेंथ क्लास का। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। आज का पहला क्वेश्चन लिए हैं, धमनी शिरा तथा कोशिका में अंतर स्पष्ट कीजिए। ये पिछली परीक्षाओं में आपके क्वेश्चन पूछा गया है। धमनी देखिए, यह साफ रक्त को हृदय से शरीर के अन्य अंगों के पास ले जाती है और चौड़ी कोशिकाएं होती है और मांस के अंदर गहराई में विद्यमान होती है। और शिराएं के बारे में देखते हैं, यह अशुद्ध रक्त को शरीर के अंगों से हृदय की ओर ले जाती है। इनकी दीवारें पतली होती है, मांस में बहुत गहराई गहराई में नहीं बल्कि ऊपरी त्वचा के पास होती है। अब कोशिकाएं हैं, ये बहुत पतली और बारीक होती है। यह रक्त को सभी अंगों तक पहुंचाती है। यही आप लोगों का अंतर इसमें स्पष्ट हो गया। इस तरह से परीक्षा में आपको लिख देना है। मनुष्य में वृक्क के दो प्रमुख कार्यों का वर्णन कीजिए। इसका दो कारण प्रमुख है। यह रक्त में घुले अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालते हैं। दूसरा, यह पानी और लवण को उचित संतुलन बनाए रखते हैं। मूत्र मार्ग से क्या अभिप्राय है? शरीर से मूत्र को बाहर निकालने के लिए झिल्लीमय नालिका को मूत्र मार्ग कहते हैं, जिसका सीधा संबंध मूत्राशय से होता है। श्वेत रक्त कणिकाओं को शरीर का सैनिक क्यों कहते हैं? श्वेत रक्त कणिकाएं शरीर की रक्षक है। ये प्रतिरक्षियों का निर्माण करती है। जब कभी शरीर में रोग फैलने वाले रोगाणु प्रविष्ट हो जाते हैं या कोई चोट लग जाती है तो ये रोगाणुओं का भक्षण कर लेती है, इसलिए इन्हें शरीर का सैनिक कहा जाता है।
लाल रुधिर कणिकाओं का रंग लाल क्यों होता है? लोहे का यौगिक हीमोग्लोबिन के कारण रंग लाल होता है। द्वार कोशिकाओं पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। पत्तियों की बाह्य त्वचा पर असंख्य छोटे छिद्र होते हैं, जिन्हें रंध्र कहते हैं। ये रंध्र दो अर्धचंद्राकार या वक्राकार रक्षक कोशिकाओं से घिरे रहते हैं, जिन्हें द्वार कोशिकाएँ कहते हैं। श्वसन एवं दहन में अंतर बताइए। इस प्रश्न का आप लोग उत्तर इस प्रकार लिखेंगे कि श्वसन और दहन में अंतर निम्न है। एक साइड में लिखेंगे श्वसन और एक साइड में लिखेंगे दहन। तो पहले हम श्वसन के बारे में पढ़ लेते हैं, उसके बाद दहन के बारे में चर्चा कर लेंगे। श्वसन एक जैविक रासायनिक क्रिया है। दूसरा, इसमें पदार्थों का धीमी गति से ऑक्सीकरण होता है। तीसरा, इस क्रिया में निकली ऊर्जा एटीपी के रूप में संचित रहती है। चौथा, यह एक नियंत्रित क्रिया है, यह कम ताप पर होती है। अब दहन के बारे में देखिए। दहन का पहला है, यह एक अजैविक क्रिया है। दूसरा, इसमें तीव्र गति से ऑक्सीकरण होता है। तीसरा, इस क्रिया में ऊर्जा प्रकाश एवं ताप के रूप में निकलती है। चौथा, यह एक अनियमित क्रिया है जो उच्च तापक्रम का होती है। इस प्रकार से हमने आप लोगों को अंतर के बारे में बताया। और भी आगे हम मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन सब लाएंगे, धीरे धीरे सब वीडियो अपलोड होगा अच्छा से। आप लोग बढ़िया से रिवीजन करिए और परीक्षा में अच्छा स्कोर प्राप्त करिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अपने दोस्तों में इसे शेयर कीजिए।